अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक और चटनियों की Recipe ले आई हूँ और ये चटनियाँ बिल्कुल डिफरेंट है। सबसे पहले imli or khjoor ki chutney बनाएंगे। यहाँ मैंने एक छोटी कटोरी जो है imli की ली है, इसे गर्म पानी में भिगो देंगे आधे घंटे के लिए। ये chutney बहुत मज़े की बनती है, इफ्तार दावत में आपने इसको लाजमी बनाना है और ये आपकी दावत को चार चांद लगा देगी। ਆਹ chutney ਟੇਸਟ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰੋਣੇ ਵੀ ਕਹਿਣਗੇ ਕਿ ਬਾਜੀ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਰੁੱਖਾ ਹੀ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫਿਰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਹੀ ਮਨਾ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਰੁੱਖੀ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਚਾਟਾ ਚੁੱਟਾ ਤੇ ਦਹੀਂ ਬੜਿਆਂ ਲਈ ਬਣਾਈ ਆ, ਉਂਝ ਮੁੱਕ ਜਾਏਗੀ। अच्छा, ये मैंने कुछ खजूरें ली हैं, इसको अब अच्छे से वॉश करके ना इसकी गुठलियाँ जो है वो हम निकाल देंगे। और ये खजूरें 13 से 14 अदद होंगी, जितनी imli है उसका डबल हमने खजूरें लेनी है। ਹੁਣ ਇਹ ਨਾ ਮਾइंड 'ਚ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਈ ਕਿ ਹਾਏ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਲੈਣੀਆਂ, ਬਾਜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਦੱਸਿਆ ਹੀ नहीं है। तो जो सी मर्जी आप खजूर ले लें, बस खजूर होनी चाहिए। अब मैंने एक पैन लिया है, उसमें खजूरें डाल दी हैं और imli जिसे हमने भिगो कर रखा था उसको भी हमने एज it is ही डाल देना है। गुठलियाँ शुटलियाँ कोई भी रिमूव नहीं करनी है, वो क्यों नहीं करनी है ਅੱਗੇ ਜਾਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ। इसके अंदर मैंने एक गिलास पानी भी ऐड किया है और दोनों को एक साथ कुक होने के लिए रख दिया है। हमने तब तक इसको कुक करना है जब तक हमारी जो खजूरें हैं वो सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे से गल ना जाए और imli जो है वो भी अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। Imli ਉਂਝ ਤਾਂ बेचारी नरम हो गई ਸੀ क्योंकि ਇਹਨੂੰ ਭੇਂ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, लेकिन खजूरों के साथ इकट्ठा ही मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। मैंने कहा खजूरों भी ज़रा कंपनी हो जाएगी। इन्हें टोटल 15 मिनट मैंने कुक किया होगा, 15 मिनट में ही ये सॉफ्ट हो गई थी। खजूर वैसे हो जाती है 10 से 15 मिनट में ना ये बड़े अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। तो फोक की मदद से हम चेक कर लेते हैं, तो आप देख सकते हैं बड़े अच्छे से ये खजूर जो है वो नरम हो चुकी है। अब हम फोक की मदद से हल्का हल्का इनको मैश कर लेंगे ताकि स्टेन करने में आसानी हो, उसके बाद हम उतार लेंगे। अच्छा, ये chutney जब से मैंने टेस्ट किया ना, ये मेरी मोस्ट फेवरेट chutney हो गई है। जितनी भी मैंने चटनियाँ ट्राई की है ना, लेकिन सबसे ज़्यादा मज़ा मुझे इस chutney का आया है। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੀਆਂ ਕੁਛ ਭੈਣਾਂ ਫੌਰਨ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਕਿ ਚਲਾਕ ਬਾਜੀ ਆਪਦੇ ਮੂੰਹ ਮੀਆਂ ਮਿੱਠੂ। लिटरली ये chutney बहुत मज़े की बनती है, आप जब खुद ट्राई करेंगे ना फिर ਤੁਹਾਨੂੰ लगेगा पता। मैं इसे स्टेन करते हुए ना हल्का हल्का पानी भी ऐड कर रही हूँ ताकि अच्छे से इसका गूदा निकल जाए, जितना भी पल्प है सारा ही स्टेन हो जाए। ਤੇ ਐਂਡ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੀਜ ਬੂਜ ਬਚਣਗੇ ਬਸ ਆਪਾਂ ਉਹੀ ਸੁੱਟਾਂਗੇ। ਜਿੱਡੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਵੇਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਤੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਮਿੱਝ ਮੁੱਝ ਕੱਢ ਕੇ ਸਾਰਾ ਹੀ ਗੂਦਾ ਕੱਢ ਲਿਆ। स्टेन करते हुए ही मैंने पानी ऐड कर लिया था ताकि अच्छे से पल्प निकल जाए, क्योंकि बाद में भी तो हमने पानी डालना है, तो वही मैं बाद में पानी ऐड नहीं करूँगी। अब आते हैं मेन काम की तरफ, इसे कुक होने के लिए रखेंगे। अब मैं इसमें शक्कर ऐड करूंगी। शक्कर की जगह आप चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन शक्कर वाली ज़्यादा मज़े की chutney बनती है। हाफ टी स्पून इसमें नमक ऐड किया है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है और एक चौथाई चम्मच काला नमक ऐड करेंगे, इससे इसका फ्लेवर मज़ीद रिच हो जाएगा। अच्छा, आप ना वीडियो पूरी देख लिया करें ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो और आपकी Recipe भी सेम एज it is बने। ਸਮ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਅੱਗੇ ਭਜਾ ਭਜਾ ਕੇ ਵੇਖਦੀ ਆ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਤੇ ਫਿਰ Recipe ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ, ਕੋਈ ਸਟੈਪ ਮਿਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। फिर कुछ बहनें ना कमेंट बॉक्स में लड़ने आ जाती हैं मुझसे, तो आकर कहती हैं हमारी chutney तो इतनी पतली बनी थी, आपकी कैसे इतनी गाढ़ी होगी, हमसे लून क्यों ਬਹੁਤਾ डल गया था। इसलिए कहती हूँ कि पूरी Recipe देख लिया करें, जितनी मैं क्वांटिटी बताती हूँ उसी को फॉलो किया करें, जो जो चीज़ मैं शामिल करती हूँ आप भी वही ऐड किया करें।
Chutney ਨੂੰ ਪੱਕਦੇ ਹੋਏ 8 ਤੋਂ 10 ਮਿੰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ ਤੇ ਵੇਖੋ ਕਾਫੀ ਗਾੜੀ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਟੇਸਟ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਕਿ किसी चीज़ की कमी या ज़्यादती तो नहीं, लेकिन माशाल्लाह से हर चीज़ ही परफेक्ट थी। अब हम इसे उतार लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अच्छा, इस पॉइंट पे आप 2 चम्मच सिरका या एक चौथाई चम्मच इसमें टाटरी का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपने लंबा अरसा चलानी है, 2-3 महीने के लिए इसे यूज़ करना है। लेकिन मैं एक हफ्ते के लिए बना रही थी इसलिए मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया। ठंडा होने के बाद हमने इसको जार में शिफ्ट कर लेना है और मेक श्योर के जार जो है वो गीला ना हो। और इसकी आप कंसिस्टेंसी भी चेक कर सकते हैं, ये कितनी थिक हो चुकी है, क्योंकि chutney ठंडी होने के बाद मज़ीद गाढ़ी हो जाती है। तकरीबन आधा घंटा मैंने इसे रखा होगा। अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे आकर ये ऐसी हो गई है, थोड़ी थिक हो गई है। तो ये परफेक्ट chutney है और इतनी मज़े की थी ना, मैंने 1-2 चम्मच वैसे ही खा लिए थे।